नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों को मेरा प्रणाम। आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे और अपने जीवन में मस्त होंगे। पिछले मेरे सवाल जवाब के वीडियो पर काफ़ी मित्रों ने प्रतिक्रियाएं दी हैं। उनमें से कुछ मित्रों को मैं आज उत्तर देने के लिए ये फिर से वीडियो बना रहा हूँ और कुछ अन्य सवाल भी हैं जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आइए जानते हैं कि क्या सवाल है मित्रों के और क्या जवाब है उनके। आशुतोष वर्मा करके एक मित्र हैं जो कह रहे हैं कि मेरा भी अब कुछ ठीक है, लेकिन लास्ट में ब्लड म्यूकस दिख जाता है, थोड़ा समझ में नहीं आ रहा। इनका कहना है कि पहले से अब मेरी कंडीशन बेटर है, पर कभी कभार थोड़ा ब्लड और म्यूकस दिख जाता है, पता नहीं चलता आगे क्या करना है। मेरी भाषा में अगर इसे समझा जाए तो हम इसे ऐसे कह सकते हैं कि अभी बीमारी मौजूद है पर उसका उसका प्रभाव कम है। तो हाँ, अगर ब्लड म्यूकस आ रहा है तो अभी सब कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि मात्रा कम हुई है, पर वो अगर आपने ध्यान नहीं रखा तो वो मात्रा बढ़ भी सकती है। आशुतोष जी, मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे कि हो सके उतना अपने आप को जाने कि कहाँ से दिक्कतें हो रही है। क्या खाने से ब्लड और म्यूकस आ रहा है, या क्या स्ट्रेस ट्रिगर कर रहा है, या कुछ कंडीशन है जो ट्रिगर कर रही है, या बाहर का एटमॉस्फेयर ट्रिगर कर रहा है, जैसे कि अभी गर्मियों की सीजन है, बहुत धूप पड़ रही है, इससे दिक्कतें हो रही हैं, या कुछ विचार हैं जो दिक्कतें पैदा कर रहे हैं, या आप ओवर कॉन्फिडेंस में आज जाके कुछ गलतियां कर दे रहे हैं। ये आपको खुद जानना होगा और तभी ये थोड़ा बहुत जो ब्लड म्यूकस आ रहा है इससे बाहर निकल पाएंगे। तो घबराइए मत, पर होश रखिए, ध्यान रखिए कि दिक्कतें कहाँ हो रही है। आइए एक अगला सवाल देखते हैं। अमित बिष्ट करके कोई मित्र हैं, वो कह रहे हैं कि भैया कोई हेल्थ इंश्योरेंस है अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए? देखिए, ulcerative colitis long term disease है। जैसे कि हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसीज होती है, जितना मैंने जाना है, मैंने जाना है हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में, उसमें पॉलिसीज होती है कि भाई अगर आज से आप मेडिक्लेम लेते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं अपने लिए, तो वो तुरंत कवर नहीं करेगा कोलाइटिस को। जैसे कि आज लिया तो दो महीने बाद कवर नहीं मिलेगा आपको। कोलाइटिस के लिए कम से कम तीन या चार साल लगेंगे कवर मिलने के लिए। मिलेगा ज़रूर कवर, पर तीन चार साल लगते हैं। मैंने उस वक्त इंफॉर्मेशन निकाली थी जब मैं कोलाइटिस में था, क्योंकि खर्चा इतना होता है भाई, सभी लोग अफोर्ड नहीं कर पाते, हालांकि मैं भी नहीं कर पा रहा था। तो मैंने भी जानने की कोशिश की थी, तो उसमें यह आया था कि भाई मैं 2024 में मेडिक्लेम ले रहा हूँ मेरे लिए, तो 2027 से 28 में वो कवर करेगा अल्सरेटिव कोलाइटिस को।
ऐसे कई डिसीज है जिसको वो कवर नहीं करता तुरंत, तो हाँ करता है पर लॉन्ग टर्म में करेगा, जैसे कि तो तीन चार साल लगेंगे। तो अवेलेबल है पर लॉन्ग टर्म के बाद, तीन चार साल के बाद आपको कवरेज मिलेगा उसका। एक भाई का और पूछना है कि भाई इस बीमारी में आंखों पर भी इफेक्ट होता है क्या? मेरी राइट आंख सूज जाती है। देखिए, मुझे जहां तक पता और मेरे अनुभव में यह है कि मुझे जब एलोपैथी में वाइसोलॉन स्टेरॉइड दिया गया था, आ, हाँ वाइसोलॉन चालीस एम जी दिया गया था प्रतिदिन। चालीस एम जी देने से मेरी को कैटरेक्ट्स की समस्या हो गई थी, यानी कि रात को दिख ही नहीं रहा था। दिख रहा था माने अंधा नहीं हो गया था, पर इतना धुंधला धुंधला दिख रहा था कि तीन चार फीट दूर रखा कैलेंडर को भी मैं नहीं ढंग से उसके डिजिट बता पा रहा था कि डेट क्या लिखी। पता लगाने के लिए आई स्पेशलिस्ट को दिखाया, उसने कहा दोस्त साइड इफेक्ट है या नहीं है ये मैं नहीं कह सकता, पर हाँ अभी आपको चश्मा लग गया है तो ये पहनना पड़ेगा। मैंने कहा चलो ये दे दो, चश्मे निकलवाए मैंने आंखों के लिए। फिर जहाँ से एलोपैथी चालू थी उसी डॉक्टर के पास गया कि सर ऐसी ऐसी दिक्कतें आ रही, तो उन्होंने बोला चलो ठीक है अब वाइसोलॉन हम बंद कर दे रहे हैं, पर तीन तीन महीने दी उसका क्या? जब ये तो मुझे पता चला कि आंखों पर इफेक्ट हो रही है तब उस डॉक्टर एलोपैथी डॉक्टर ने बंद की, अन्यथा मुझे पता ही नहीं चला होता। ये तो आंख को डैमेज किया, अधर कोई ऑर्गन को डैमेज करता तो। इसलिए मैंने उस दिन से वाइसोलॉन लेना बंद कर दिया। आंखों के जो चश्मे निकलवाए थे नंबर के वो पहनने शुरू किए। और मैं भी बीमारी में था तो आयुर्वेद आयुर्वेदा में कुछ ना कुछ जानने के लिए तरस रहा था कि क्या है, क्या मदद कर सकता है, तो उसमें से थोड़ी बहुत मदद मिली, अपने आप को समझा और आज मेरा नंबर काफ़ी हद तक कम है, यहाँ तक कि मैं ग्लासेस नहीं पहनता, बहुत ज़रूरत पड़ती है तभी पहनता हूँ। अब एक और मित्र का सवाल देखते हैं। एक मित्र ने पूछा है कि भाई कितना टाइम लगता है इससे ठीक होने में अगर सही ट्रीटमेंट मिल जाए तो? सही ट्रीटमेंट मिल जाएगा उसका कितना टाइम लगेगा उसका मुझे एक्चुअल पता नहीं है, क्योंकि मुझे दो साल लगे, पर यह मेरी बात है, आप छः महीने में भी ठीक हो सकते हैं या तीन साल में भी हो सकते हैं, क्योंकि व्यक्तिगत बीमारी है, व्यक्तिगत उसका पूर्ण सॉल्यूशन मिलेगा। ऐसा नहीं है कि भाई मुझे दो साल होम्योपैथी में लगे हैं तो आपको भी दो साल लगेंगे। आप एक साल में भी हो सकते हैं या छः महीने में भी हो सकते हैं या तीन साल भी लग सकते हैं। इसलिए सही ट्रीटमेंट मिलेगा और आप सही से अपने आप को पकड़ पाओगे कि क्या दिक्कतें हो रही है, क्या ट्रिगर पॉइंट्स हैं, तो आप हो सकेगा उतने जल्द रिकवर होने के चांसेस है आपके। एक और मित्र पूछ रहे हैं कि भाई आपने होम्योपैथिक मेडिसिन कितने महीने लिया था? मैंने होम्योपैथिक मेडिसिन चौबीस महीने यानी कि दो साल लिया, उसमें मुझे रिजल्ट मिलने में चार से छह महीने लगे थे।
और पूरा क्योर होने में दो साल लगे हैं। और एक बात स्पष्ट कर दूं कि ब्लड भी तुरंत बंद नहीं हो गया था, तकरीबन पूरा बंद होने में डेढ़ साल लगे थे, क्योंकि आता कभी नहीं आता, कभी लंबे गैप के बाद आता, कभी दो दिन चलता, कभी दस दिन चलता, फिर बंद होता, ऐसे ऐसे करके, क्योंकि ग्रेजुअली चीजें बंद होती है। ऐसा नहीं है कि आज मेडिसिन ली आज बंद हो गया तो मैं दो साल मेडिसिन क्यों लेता। इसलिए मुझे दो साल लगे होम्योपैथी में। बाकी मैंने टोटल पाँच साल दवाई खाई है, डेढ़ साल एलोपैथी, डेढ़ साल आयुर्वेदिक और दो साल होम्योपैथी, तब जाके बाहर निकला हूँ। और देखिए, ये तो मेडिसिन के बारे में मैं जानता हूँ, ये बता रहा हूँ, मैंने मन पर भी काम किया है और न जाने ये प्रकृति में किसकी दुआ लगी है मुझे, न जाने कौन सी ऊर्जा ने मुझे ठीक किया है, ये तो मुझे पता नहीं, पर हाँ मैं ये कह रहा हूँ कि आप भी ठीक हो सकते हैं। आइए एक और सवाल के बारे में जानते हैं। दोस्त अभिजीत सिंह करके एक मित्र है, वो कह रहे हैं कि सर मैं अभिजीत एक बार कमेंट किया था, मैं बहुत कमेंट में बात हुई थी सर, हमने कोलोनोस्कोपी, एंडोस्कोपी, अल्ट्रासाउंड सब करवा लिया है, लेकिन रिपोर्ट नॉर्मल आई है, दवाई भी ले रहे हैं, फिर भी हमें पाँच से छः टाइम टॉयलेट के लिए जाना पड़ता है। सर क्या करें, हम बहुत परेशान हैं। देखिए, कोलोनोस्कोपी, एंडोस्कोपी, अल्ट्रासाउंड और उससे भी ज्यादा अगर कोई रिपोर्ट्स आते हैं उसके भी ऊपर, वो सभी रिपोर्ट शरीर की अवस्था को दर्शाते हैं, फिजिकल बॉडी की अवस्था को दर्शाते हैं। फिजिकल बॉडी की अवस्था के लिए ये सारे रिपोर्ट बने हैं। अब कोलोनोस्कोपी, एंडोस्कोपी, ये रिपोर्ट नॉर्मल है, ये बहुत बड़ी बात है कि यहाँ कोई दिक्कत ही नहीं है, पर इससे ये प्रमाण नहीं मिलता कि आपकी बीमारी अभी है कहाँ पे, क्योंकि आप कह रहे हैं कि दवाई भी ले रहे हैं और फिर भी आपको पांच से सात टाइम टॉयलेट के लिए जाना पड़ता है। ये किस वजह से ये दिक्कतें खड़ी है, इस वजह का पता लगाइए। जरूरी नहीं कि ये एंडोस्कोपी में आ जाए, कोलोनोस्कोपी में, कोलोनोस्कोपी इसको पकड़े या एंडोस्कोपी पकड़े या अल्ट्रासाउंड इसको पकड़ ले, जरूरी नहीं कि किस वजह से ये हो रहा है। इसलिए थोड़े शांत होकर सोचिए कि कितने समय से ये शुरू हुआ है, क्या-क्या गलतियां हैं जिसकी वजह से ये आगे बढ़ रहा है, रिपोर्ट नॉर्मल आने के बावजूद भी ऐसा क्यों हो रहा है, आपको जरूर उत्तर मिलेगा। और हो सकता है तो शांत रहिए, नींद पूरी करिए। नींद जितनी पूरी होगी उतना आपके स्टूल फॉर्मेशन में बदलाव आएगा और ये जो दिक्कत है प्राथमिक रूप से, इसमें आपको काफी हद तक लाभ मिलेगा। आइए एक और सवाल के बारे में जानते हैं। विमल गुप्ता जी करके कह रहे हैं कि मैंने दो टाइम अल्ट्रासाउंड करवाया, एक बार तो कोलाइटिस लिखा हुआ आया और दूसरी बार नॉर्मल आया। तो अच्छी बात है, पहली बार कोलाइटिस लिखा हुआ आया और दूसरी बार नहीं आया, अच्छी बात है, पर इससे फर्क नहीं पड़ता। जैसे मैंने पहले कहा, फर्क इससे पड़ता है आपको लाभ है कि नहीं। देखिए, मैंने ठीक होने के बाद भी नहीं करवाई, कोलोनोस्कोपी नहीं करवाई, अल्ट्रासाउंड नहीं करवाया, एंडोस्कोपी कुछ नहीं, कोई रिपोर्ट नहीं करवाया, क्योंकि भाई I feel better.
मैं कुछ भी खा सकता हूँ, कहीं भी जा सकता हूँ, जिम भी कर सकता हूँ, योगा, प्राणायाम, मेडिटेशन, ट्रैवलिंग कर सकता हूँ, गर्मी में रह सकता हूँ, ठंडी में रह सकता हूँ, चीज़ बर्गर, वड़ा पाव, पिज़्ज़ा। हालांकि मैं अवॉइड करता हूँ, वैसे भी अननेसेसरी फूड है जो फैट को बढ़ा देते हैं। अगर कभी कभार खाने का मन है खा लेता हूँ, बाहर का भी खा लेता हूँ, घर पर घर का भी खा लेता हूँ, दूध, दही, मटर, घी सब। इसलिए आपके रिजल्ट क्या है ये डिपेंड करता है। ये जो रिपोर्ट्स है वो उसमें लिखा है या नहीं है, ये गौण चीज है। प्राथमिकता ये है कि आप फील बेटर कर रहे हैं तो बढ़िया है, अगर नहीं कर रहे और रिपोर्ट में ऐसा लिखा है कि भाई आपके क्लियर है, कुछ कोलाइटिस नहीं, तो फिर फील तो नहीं कर रहे बेटर आप, तो कोलाइटिस नहीं तो कुछ और है, तो उसका सॉल्यूशन लाइए। हमें रिपोर्ट्स की नहीं पड़ी, हमें खुद की पड़ी है कि भाई हमें ठीक होना है। रिपोर्ट्स उसकी गवाही दे रहे हैं कि आप ठीक है या नहीं। ठीक है दोस्त, तो आइए आगे जानते हैं। एक मित्र पूछ रहे हैं कि वेट लॉस होना कैसे बंद होगा। वेट लॉस होना ये सबसे अंतिम कड़ी है, सबसे अंतिम। पहले मन स्वस्थ होगा, फिर डाइजेशन ठीक होगा और उससे जाके वेट लॉस होने का बंद होगा। क्योंकि वेट लॉस क्यों हो रहा है? डाइजेशन वीक है, डाइजेशन वीक है, उसकी वजह से जो न्यूट्रिशंस चाहिए हमें वो मिल नहीं रहे, जो ऊर्जा चाहिए बॉडी को वो मिल नहीं रही, और वो ऊर्जा ना मिलने के कारण बॉडी को जो चलने के लिए, बॉडी को कार्य करने के लिए ऊर्जा चाहिए, और वो ऊर्जा कहाँ से लेगी? जो स्टोरेड फैट्स है उससे ऊर्जा लेगी, जो स्टोरेड कैलोरीज कार्बोहाइड्रेट्स है उससे ऊर्जा लेगी। तो स्टोरेड फैट्स कम होंगे, स्टोरेज कार्बोहाइड्रेट कम होंगे तो वेट डाउन होने वाला है। उसके लिए करना क्या है? जब तक डाइजेशन ठीक नहीं होगा, जब तक माइंड ठीक नहीं होगा, तब तक वेट गिरता रहेगा। उसको बंद करने के कोई चांसेस नहीं है। उसको बंद करने के लिए एक ही उपाय है, खुश रहिए, मस्त रहिए और डाइजेशन को इम्प्रूव करने के बारे में प्रयोग करिए या सोचिए या अभ्यास करिए या किसी मेडिसिन का सहारा लीजिए, जैसे मैंने लिया था होम्योपैथी का। वेट गिरना बंद तभी होगा जब आप पूर्ण प्रोसेस को समझेंगे। लोग अक्सर यही गलतियां करते हैं कि वो वेट पर टिके रहते हैं कि भाई वेट कम होना बंद हो जाए। ऐसा नहीं होगा, वेट अंतिम है। और कोई कह रहा है कि वेट बढ़ क्यों नहीं रहा, तो वेट बढ़ना भी अंतिम है, गिरना भी अंतिम है। वेट बढ़ने के लिए भी मनोस्थिति स्टेबल करेंगे, ये वो सब तभी बढ़ेगा। और बढ़ना और गिरना अलग अलग बात नहीं है। जब आप स्टेबल हो जाएंगे तो वेट भी स्टेबल होकर आगे बढ़ता रहेगा। पहले आप स्टेबल होइए, वेट अपने आप हो जाएगा। आइए कुछ और जानते हैं। मित्र पूछते हैं, धीरेन्द्र चौधरी जी पूछते हैं कि सर क्या आप होम्योपैथी मेडिसिन के साथ मेसाकॉल लेते थे? अब देखिए, ये एक अच्छा सवाल है कि होम्योपैथी के साथ मेसाकॉल। मैं जब बीमार था, very critical, in a very critical condition, जब मैं पहली बार होम्योपैथी में गया था, तब मेरे परिवार का ये मानना था कि भाई होम्योपैथी रिजल्ट नहीं दे पाएगी और अगर हम एलोपैथी का भी साथ छोड़ देते हैं तो दिक्कतें बढ़ सकती हैं। तो हमने होम्योपैथी डॉक्टर के साथ भी यही बात की थी कि सर, परिवार का ऐसा मानना है कि आपकी दवाई होम्योपैथी लेंगे पर अगर दिक्कतें बढ़ गई तो क्या करेंगे। तो सर ने ये कहा था कि अभी आपके भीतर डर है, अभी मैं आपको एलोपैथी बंद करवा देता हूँ और आपका माइंड उसी पर लगे, लगा रहेगा कि यार मैंने बंद कर दी है एलोपैथी, अब मुझे दिक्कत होगी, मैंने बंद कर दी एलोपैथी, अब मुझे दिक्कत होगी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको जब तक लेनी आप लीजिए, पर मुझे पता था कि ये दवाइयाँ असर बुरा डालती है बॉडी पर, एलोपैथी दवाइयाँ बुरा असर डालती है बॉडी पर, ये मेरे अनुभव में था, मैं दूसरों को नहीं दे रहा पर मेरे अनुभव में था। तो मैंने सर से कहा कि सर कितने महीने ले सकते हैं इसे? सर ने कहा आपको संतुष्टि मिलनी चाहिए, बात इतनी सी। तो हाँ, मैंने मैसाकॉल नहीं ली थी, मैसाकॉल नहीं ली थी, मैंने एलोपैथी में ली थी, पर यही विटामिन की जो गोलियां आती है, आयरन की आती है, बी ट्वेल्व की आती है, डी की, डी थ्री की आती है, वैसी गोलियां मल्टीविटामिन टाइप की। बाकी मैसाकॉल तो महज एक वीक तक ली होगी होम्योपैथी के साथ, क्योंकि मुझे तो वैसे भी मैसाकॉल असर नहीं कर रहा था, हालांकि लेनी पड़ रही थी, जैसे कि सपोर्टरी ले रहा था ये वो सो, क्योंकि अंतिम चरण में थे जिंदगी के, तभी तो डेढ़ साल एलोपैथी ली, उसमें भी असर नहीं किया, इसलिए तो मुझे आयुर्वेदिक में जाना पड़ा। और आयुर्वेदिक में जब अपनी गरिमा छोड़ने लगा तभी मुझे एलोपैथी में वापस आना पड़ा। यही तो दिक्कतें हैं यार पेशेंट की, कितना कंफ्यूज रहता है, पता ही नहीं कि कहाँ से कहाँ जाएगा। पर हाँ, मैंने ली थी मैसाकॉल वीक या पंद्रह दिन तक, क्योंकि परफेक्ट टाइमिंग तो मुझे याद नहीं, पर कुल मिला के सभी ये जो विटामिन की गोलियां और सभी को मिला के मैंने होम्योपैथी के साथ एलोपैथी की मेडिसिन एक से डेढ़ महीना तक ली थी। बाकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं लगी और डॉक्टर को भी कोई ज़रूरत नहीं लगी। पर अगर लेनी है आपको होम्योपैथी के साथ एलोपैथी, तो अपने डॉक्टर को परामर्श करके, अपने डॉक्टर को पूछ करके लीजिए, क्योंकि वो क्या मेडिसिन दे रहे हैं, आपको इफेक्ट क्या होगी वो आपके डॉक्टर को पता है। मेरे बताने से या ना बताने से उसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, इसलिए बेटर है कि आप अपने डॉक्टर को पूछ कर लीजिए। आइए अगला कुछ जानते हैं। एक मित्र है सोनी कुमारी करके, उनका ये कहना है कि भाई हम दो साल से परेशान हैं, अभी छः अभी हम छः मंथ से पतंजलि वेलनेस में दिखाया है, उसकी दवाई भी खा रहे हैं, लेकिन आराम अभी तक नहीं मिल रहा है। मैंने डेढ़ साल तक खाई थी गोलियां आयुर्वेदिक की, उसमें जो काढ़े आते हैं, जो क्या कहते हैं, कुटजारिष्ट आता है, कुटज गणवटी आती है, अलग अलग बिलवादी चूर्ण आते हैं, ये सभी चीजें दी गई थी मुझे। डेढ़ साल तक खाई, थोड़ा सा आराम मिलता था, थोड़ा नहीं मिलता था। अंत में जाके उसने भी गरिमा तोड़ दी, मैंने कहा जैसे पहले, तो फिर से मुझे शुरू से चलना पड़ा। तो इसलिए मैं तो यही कहता हूं, कि मेडिसिन आपको तभी लाभ पहुंचाना शुरू करेगी जब आप भीतर से स्टेबल होंगे। आप अपने आप को पूछिए कि ये छह महीने से मेडिसिन ले रहे हैं, पर क्या आपके स्टेट ऑफ माइंड में कोई बदलाव है? क्या आपकी आदतों में, आपके क्रोध में कोई बदलाव है? क्या आप खुश हैं भीतर से ये मेडिसिन लेते वक्त? आप तो उसी घृणा में हैं यार कि ये मेडिसिन भी लाभ नहीं करेगी, ये दिक्कतें कभी खत्म नहीं होगी, इसका कोई इलाज नहीं है। यही तो नकारात्मकता आपको घेरे हुए हैं। आप कभी ये फ्रेश माइंड से मेडिसिन ही नहीं ले रहे कि यार चलो मजा आ जाएगा या चलो ठीक हो जाएंगे, यार नहीं भी होना तो कभी खुश होके भी मेडिसिन नहीं लेते हैं, उसी पीड़ा में, उसी वेदना में। आपका तर्क सही है कि भाई बंदा पीड़ा में है तो वेदना ही याद रखेगा, पर यहाँ ये बीमारी में बस सब उल्टा है, रिवर्स है ये बीमारी में। अपने बीमारी को स्वीकार करके जिए इसके साथ, और फायदा नहीं पहुंच रहा तो मेडिटेशन करिए, अपने मन को शांत करिए जितना हो सकता है उतना। बाकी छह महीने नहीं छह साल मेडिसिन लेंगे तब भी जब तक मन शांत नहीं होगा, जब तक आप अपने आप को नहीं समझेंगे, तब तक लाभ मिलना बहुत दूर की बात है। इसलिए हाँ, पतंजलि से मेडिसिन लेने हैं लीजिए, अन्य कहीं से लेनी है लीजिए, पर सबसे प्रथम सर्वोपरि ये है, यहां से नहीं गया तो बीमारी रहेगी, यहां से चला गया तो बीमारी चली जाएगी। ये समझना बहुत कठिन बात है। लोग मुझे गालियां भी देंगे कि यार बंदा बीमार है तो स्ट्रेस लेगा, दीजिए गालियां, मैं बाहर निकला हूं तो मैं कह रहा हूं कि भाई ये चक्रव्यूह चल रहा है, और जब आप बाहर निकलेंगे तब आप कहेंगे कि यार आप सही थे। आइए एक और उत्तर जानते हैं। एक मित्र पूछते हैं कि भाई दवाई का नाम बता सकते हो कि क्या? मित्र देखो, मुझे खुद पता नहीं है कि मुझे क्या दवाई दी गई थी होम्योपैथी में, क्योंकि मेरे जो होम्योपैथी डॉक्टर थे वो मेरे सिम्टम्स को समझकर, फिजिकल और मेंटल सिम्टम्स को समझकर मेडिसिन बनाकर मुझे देते थे। उस पर ना कोई नाम था, उस उसकी ना कोई पर्ची थी, कुछ नहीं था। वो सिर्फ प्लेन डब्बियों में दवाई दी जाती थी, वो मैं लेता था। तो मैं आपको मेडिसिन के नाम नहीं बता सकता क्योंकि मुझे ही पता नहीं है। आइए एक और जानते हैं सवाल के बारे में। एक भाई पूछते हैं कि मिलन भाई पांच साल से अल्सरेटिव कोलाइटिस है, तीन चार बार मोशन जाना पड़ता है, मोशन में ज्यादा ब्लीडिंग और म्यूकस आती है, ब्लीडिंग क्लॉट्स में आती है ज्यादातर, पेट हार्ड माने कि भारी रहता है और दर्द रहता है। ये सभी सिम्टम्स तो कोलाइटिस के हैं दोस्त, और आपको भी बताया कि आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस है और यही प्रमुख सिम्टम्स है इस बीमारी के। इससे बाहर निकलने के लिए क्या किया जाए, आपका यही पूछना है। इससे बाहर निकलने के लिए योग्य चिकित्सा की जरूरत है और मन को शांत करने की जरूरत है। सभी लोग कहेंगे कि यार अंत में ये बंदा मन को लेके आ जाता है। मैंने जो जाना है, मैं जिस रास्ते पर चला हूं, मैं तो उसी की बात करूंगा इस वीडियो में भी, और अगर मैं दस हजारवां वीडियो भी बना रहा हूं तो उसमें भी यही बात करूंगा कि दिस इज अ की।
कोलाइटिस नाम के ताले को खोलने के लिए यही की है। इसलिए पाँच साल से कोलाइटिस है, पर आज से निर्धारित करिए कि भाड़ में गया पुराना पास्ट जो भी था, गया तेल लेने भाड़ में गया, कोई दिक्कत नहीं है। आज से नई सुबह है, फ्रेश होके जिएंगे और अपने मन को हो सके उतना शांत करेंगे और योग्य चिकित्सा करेंगे। जैसे कि मैं होम्योपैथी से ठीक हुआ हूँ, तो मैं आपको भी कहता हूँ कि योग्य होम्योपैथी डॉक्टर से सलाह लीजिए, उससे मेडिसिन लीजिए, ताकि वो आपको समझकर, आपके माइंड को समझकर आपको ठीक कर पाए। बाकी अन्य सभी मित्रों से मैं यही कहता हूं कि दोस्तों चिंता मत करिए, घबराइए मत, ठीक तो जरूर होंगे, बस ये तनाव, ये भय, ये चिंताओं से मुक्त होने की जरूरत है। आशा करता हूं कि इस सवाल जवाब में से आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां मिली होंगी और अन्य कोई आपके सवाल हैं तो पूछिए इस वीडियो के कमेंट में, अगर मेरे अनुभव में रहेगा तो मैं उसका उत्तर जरूर दूंगा। तब तक के लिए अलविदा मेरे दोस्तों, अब मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। और अंत में आप सभी के भीतर विराजमान परम पिता परमेश्वर को मेरा प्रणाम, मेरा प्रणाम स्वीकार करें।